दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के। जैसा कि आपने हमारा थंबनेल देखा होगा, इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। ये देखिए पूरा प्लान आप देख भी पा रहे होंगे। इसी मॉडल को आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। इसका साइज़ है चालीस बाई पचास। हमारे एक paid user हैं दोस्तों, उन्होंने हमसे कांटेक्ट किया था व्हाट्सअप पर और उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है, जिसका साइज़ मैं बता चुका हूँ चालीस बाई पचास फीट है। चौड़ाई की बात करें चालीस फीट है, लंबाई की बात करें पचास फीट है, थ्री साइड क्लोज्ड है। इसका मैंने बहुत ही प्रॉपर तरीके से डिज़ाइन एलिवेशन किया है। Front Elevation आपको बेहतरीन लग भी रहा होगा। जैसा भी हो आप हमें ज़रूर बताएं। इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। इसका ग्राउंड फ्लोर मैंने डिज़ाइन किया है, फर्स्ट फ्लोर डिज़ाइन किया है, इसे पूरा डिस्कस करने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो बने रहे इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन छागड़ा और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल है। तो बने रहे दोस्तों इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन छागड़ा और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही मॉडर्न टाइप के हाउस मिलते हैं, लो बजट हाउस मिलते हैं। अगर आप भी घर बनवाना चाहते हैं तो आपको एक नया लुक देखने को मिलेगा कि घर के क्या-क्या वैरायटी हो सकते हैं, क्या-क्या आप अपना डिज़ाइन बनवा सकते हैं। बहुत सारे आपको वीडियोस मिल जाएंगे हमारी वेबसाइट पर, हमारे चैनल पर, तो आप यहाँ पर आकर वीडियो वॉच कर सकते हैं और उन्हें देख सकते हैं और अपना एक डिज़ाइन का आइडिया ले सकते हैं। तो जो आज का प्लान है उसे हम डिस्कस कर लेते हैं पूरा स्टेप बाय स्टेप। उससे पहले आपसे एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा, अगर आपने हमारी अभी तक पेड सर्विस का इस्तेमाल नहीं किया तो ज़रूर करें। दोस्तों मैं एक पेड सर्विस चलाता हूँ, इसमें आपको मैं आपसे बात करता हूँ, कॉन्टेक्ट करता हूँ और आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपका हाउस प्लान करता हूँ। उसके लिए आप हमें कांटेक्ट करें, हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। लेकिन आपको ध्यान ये रखना, वो हमारी एक पेड सर्विस है और वहाँ पर आपको जो भी मैं चार्ज बताता हूँ उसका फिफ्टी परसेंट एडवांस लेता हूँ, इसके बाद आपको प्लानिंग करके देता हूँ। लेकिन पेमेंट तभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए, अन्यथा आप किसी अन्य व्यक्ति को पेमेंट बिल्कुल ना करें। तो चलो आज का जो प्लान है उसे डिस्कस करते हैं। तो Front Elevation की बात करें तो आपको बेहतरीन लग ही रहा होगा, इसमें जूम कर देता हूँ जैसे आपको थोड़ा और बेहतरीन लगने लगे। दोस्तों ये देखिएगा, ये कर्व टाइप का आप मैंने डिज़ाइन किया है वॉल, तो आप देख रहे हैं कर्व वॉल है और ये थोड़े डिज़ाइनिंग के पार्ट्स हैं। और अगर हम फ्रंट लुक की बात करें, ये स्टाइलिश सा एक गुमटी टाइप का बना है। और ये आपका जो गांव की हम बात करें खपरैल स्टाइल होता है वो बना है, ये रेलिंग वगैरह। तो इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो थ्री थ्री साइड क्लोज्ड है, फ्रंट में आपको रोड है, यहाँ से आप इसका मेन एंट्री है। ये स्टेयर्स मैंने दी है, तीन स्टेयर्स, इससे जाकर आप इन बारंदे में चढ़ते हैं। और इसके बाद ये आ, ये जो डिज़ाइनिंग है, ये आप विंडो वगैरह देख पा रहे होंगे, ये डिज़ाइनिंग के पार्ट हैं, ब्लैक कलर के जो आपको दिख रही पट्टियाँ सी, ये डिज़ाइनिंग के पार्ट है। और ये भी एक डिज़ाइनिंग का पार्ट है बीच में, ये आपका दोस्तों विंडो है, ये भी विंडो है और ये भी विंडो है। अब हम बात करें कर्व, ये भी एक दोस्तों डिज़ाइनिंग का ही पार्ट है। कर्व जो बना है ये आपका रूप टाइप का है, छत टाइप, और ये आपके पिलर्स बने हैं, इसमें थोड़ा सा जो ब्लैक कलर का आपको दिख रहा है, ब्राउन कलर का, ये भी डिजाइनिंग का पार्ट है। तो ये इसका मेन डोर है जहाँ से आप एंट्री करेंगे, एक बड़ा सा विंडो, ये छोटे छोटे विंडो, और इस जो फ्रंट में हमारा रूम बना उसके लिए साइड में भी विंडो दिया है। तो सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर पर अगर हम चलते हैं तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है, मैं इसे जूम करके दिखाता हूँ। आप जैसे यहाँ से एंट्री करते हैं तो ये यहाँ से एंट्री करके आप यहाँ पहुँचते हैं। और ये देखिए मैंने रूम बना दिया, इसके नीचे एक आपका बेहतरीन सा बारंदा बाहर होता है पार्किंग के लिए, या एक स्टाइलिश आपका गुमटी टाइप का बन के रेडी हो जाएगा जो आपके घर का एक लुक को और चेंज कर देगा। यहाँ पर स्पेस आप अपने चेयर वगैरह डालकर अपने लोग बैठ सकते हैं, बैठ का टाइप का बना सकते हैं। यहाँ से एंट्री करेंगे तो ये मेन डोर है, ये दो विंडो है दोस्तों। यहाँ से एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आप आ जाते हैं हॉल में, क्योंकि जगह तो बहुत ही पर्याप्त है, चालीस बाई पचास बहुत जगह होती है। आप हॉल में जैसे आते हैं तो ये पूरा हॉल एक बड़ा सा आपको दिखाई देता है। इसके बाद मैं पीछे से डिस्कस करूँगा तो ये सबसे पहले कॉर्नर पर आपको एक बड़ा सा बेडरूम मिलता है। ये भी एक बड़ा सा बेडरूम मिलता है क्योंकि जगह बहुत ही पचास चालीस फीट चौड़ाई है, तो लगभग ये तेरह तेरह फीट चौड़ाई के हैं। अगर आप इसका डिटेल चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करें, लेकिन वो दोस्तों एक पेड होगा तभी मैं इसे टू डी मॉडल दे पाऊँगा। इसका दोनों रूम्स के बीच में आपका एक किचन बना है, जिसके लिए एक अलग से मैंने डोर और एक वेंटिलेशन के लिए विंडो दिया है। इन रूमों के लिए देखिए दोनों के लिए विंडो डोर दिया है। तो ये आपके दो रूम हो गए, ये आपका किचन हो गया। इसके बाद अगर हम साइड में आते हैं तो इस साइड में आपका स्टेयर्स है जिससे आप ऊपर जाएंगे और उसके नीचे आप स्टोर रूम भी बना सकते हैं क्योंकि जगह काफ़ी छोटी है, तो आप स्टेयर्स के नीचे अपना स्टोर रूम एक डिजाइन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस साइड की। दोस्तों घर काफ़ी बड़ा है, इसलिए मैंने दो यहाँ पर लेट एंड बाथरूम कंबाइंड दिए हैं, दोनों साइड में ही दिए। देखिएगा ये दोनों लेट एंड बाथ हैं, कंबाइंड दो हैं और एक किचन है, यहाँ पर दो लेट बाथ, ये आपका बेडरूम। अब हम बात करते हैं इस साइड, ये आपका एक गेस्ट रूम मैंने डिजाइन किया है, ये आप देख पा रहे हैं। इसके लिए डोर और विंडो दिया है, बाहर से भी इसके लिए एक विंडो है और साइड में भी आपके दो बेडरूम बने हैं। टोटल यहाँ पर आपको पांच बेडरूम मिलते हैं। ये देखिए मास्टर बेडरूम बड़ा सा है और ये आपका एक बेडरूम है, दो कॉर्नर पर, दो फ्रंट में और एक और फ्रंट में, मतलब पांच बेडरूम आपको मिल जाते हैं, दो लेट एंड बाथ, एक किचन और स्टेयर्स और उसके नीचे आपको स्टोर रूम। फ्रंट की बारंदा मिलता है, साथ ही साथ ये बालकनी टाइप की मिल जाती है। तो ये आपका पूरा ग्राउंड फ्लोर का एरिया कवर कर लेता है चालीस बाई पचास पे। ये पूरा मॉडल देख लें आप, समझ लें चीज़ों को। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये फर्स्ट फ्लोर है दोस्तों, फर्स्ट फ्लोर वो सेम टू सेम, अगर हम डिजाइनिंग की बात करें सेम है, वही दोनों कॉर्नर पर room, kitchen, let bath, bedroom, master bedroom, सिर्फ फ्रंट का लुक मैंने चेंज कर दिया है। ये थोड़ा सा जो बारंदा था वो पूरा बना हुआ है और ये इसका फ्रंट का ये लुक देखिएगा, ये कर्व एक रूप है। आप ये जो देख रहे होंगे ये भी डिजाइनिंग के पार्ट हैं दोस्तों, ये पूरा डिजाइनिंग का पार्ट है। ये आप एक छत देख रहे होंगे, ये फिलहाल अगले फ्लोर के लिए ये आपका पिलर है एक, तो ये तो पूरा वही सेम टू सेम पूरा सेम है, सिर्फ two D three D model front का एलिवेशन चेंज हुआ है। अब लास्ट फ्लोर पे ये आपको सही से समझ में आएगा। ये देखिए ये जो फ्रंट वाला बेडरूम था वही ऊपर बनाया और इसे एक गुमटी टाइप का बना दिया है, ये देख पा रहे होंगे ये आपका गुमटी बना हुआ व्हाइट कलर की वजह से थोड़ा हो सकता है आपको कम दिख रहा हो। और ये मैंने ये ये रेलिंग आगे बना दिया, ये रेलिंग का पार्ट है, ये गुमटी टाइप का है जो कि आप एक बेहतरीन लुक देता है। ये एक विंडो दिया है।
तो ये पूरा मॉडल चालीस बाई पचास में क्रिएट होकर आ जाता है आपके सामने। ये मॉडल देखिएगा, पूरा अच्छा आपको लग रहा होगा हमारे समझ से, जैसा भी आपको लगे हो, लग रहा हो तो इसे आप हमें लाइक ज़रूर करें और comment करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यदि आपने हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल नहीं किया तो एक बार ज़रूर कर लें, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो लगातार मिलते रहते हैं। इस मॉडल के बारे में आपका क्या ओपिनियन है हमें बताएं। साथ ही साथ हमारे वीडियो को आप ज़रूर लाइक किया करें, बहुत से लोग लाइक नहीं करते हैं, तो आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.